MPK इन जीलों में आज भी तेज़ बारिश के आसार मोसम विभाग ने जारी किया अलर्ट नमस्कार मैं हूँ आपके साथ रिया फिप्लिवाल और आप देख रहे हैं डिजिटर वीडियो न्यूस टेराल MP7 News प्रदेश में आज भी बारिश का दोर चारी रहेगा मोसम विभाग ने प्रदेश के 42 जीलों में एक दिसंबर तक बारिश की संभावना जताई हैं वही शेश जीलों में मोसम शुष्क बना रहेगा बीते दिन कई जीलों में तेज बारिश हुई जिसमें तापमान में तेजी से किरावर तेखने को मिली बारिश की बज़ते प्रदेश में ठंड काफी हद तक बढ़ गई है वही आज भी मोसम विभाग ने बालागाट सिवडी चिंदवाडा बेतुल मंडला में भारिबारिश की संभावना जताई है मोसम विभाग ने भोपाल समेट कई शहरों में एक दिसमबर तक भारिबारिश का अलर्ट जारी किया है मोसम विभाग के अनुसार अरब सागर से आ रही नमी की बजल से मोसम का मिजाज बदलेगा अरब सागर में हवा के उपरी भाग में चक्रवात बन रहा है जिसके चलते आज प्रदेश के कई जीलों में बादल च्छाय रहेंगे बदलते मोसम के चलते दीन और राग के तापमान में गिरावट दर्ज की गई है प्रदेश में अधितम तापमान 31.1 डिग्री सेल्सियस खरबोन और नियूनतम तापमान 10.5 डिग्री सेल्सियस ग्वालियर में दर्ज किया गया नर्मदापूरम बेतुल गुना डिंडोरी मंडला चिंदवाडा और दमोह में ओरेंज अलट रहेगा यहां ओलाव रष्टी के साथ देज हवायन चल सकती है इसके साथ ही भोपाल जबलपूर इंडोर समेथ 49 जीलों में यलो अलट चारी किया गया है यहां घने कोहरे के आसा के साथ ही कहीं तेज तो कहीं हलकी बारिश की संभावना है बता दे कि राज़दानी भोपाल समेथ इंडोर जबलपूर काई जीलों में पिछले 24 घंटे में बारिश हुई इसमें से महाकोशल, मध्यप्रदेश और मार्वा के जीलेश श्रामी है महीं आने वाले 2-3 दिन तक यानी 1 दिसमबर तक प्रदिश में एसा ही मुसंब बना रहेगा खबरों की अधिक जानकारी के लिए देखते रहे हमारे साथ MP7 News